हालो चिल्डरन, दिस इस प्रीती शर्मा, फैकल्टी ओफ माउंट लेट्राज जी स्कूल ज्यासी आज हम हमारी रिमजिम पुस्तिका से पाठ बारा बस के नीचे बाग पड़ेंगे किसी जंगल में एक छोटा बाग खेल रहा था खेलते खेलते वह जंगल के पास वाली सड़क पर निकल आया सड़क पर एक बस खड़ी थी छोटे बाग ने देखा कि बस का दर्वाजा खुला है बाग अपने अगले पंजे बस की सीड़ी पर रखकर बस के भीतर देखने लगा उसने देखा कि बस के भीतर आगे की तरफ घर घर की आवाज आ रही है और उसके पास एक आदमी बैठा है छोटे बाग ने यह भी देखा कि उस आदमी के सामने एक दिवार सी है लेकिन यह दिवार कुछ अजीब थी इस दिवार में से बाहर की हर चीजें साफ साफ दिखाई दे रहे थी बाग ने अपना सिर दाहिनी तरफ मोड़ा उसने देखा कि बस में कई लोग बैठे हैं आगे वाली सीट पर दो छोटी लड़कियां बैठी थी अचानक छोटे बाग को लगा कि लोग उससे डर रहे हैं और उसे भगाना चाहते हैं तभी सामनी की सीट पर बैठा आदमी उठा और अपनी दाहिनी ओर वाला दरवाजा खोल कर बाहर कूद गया बसके बाकी लोग भी तेजी से पीछे वाले दरवाजे की तरफ भागने लगे लोगों को भागते देखकर छोटा बाग कुछ घबराया वह सीड़ी से उत्रा और बसके नीचे घज गया नीचे पहुचकर वह बसके आगे वाले पहिये के पास जाकर दुबग गया लेकिन वहां उसे अच्छा नहीं लगा वह फिर से बसके भीतर जाना चाता था थोड़ी देर बाद वह बाहर निकला और बसकी सीड़ी पर पंजे रख कर भीतर चला गया वह सामने वाली सीड़ पर बैठ कर बाहर देखने लगा सामने से एक बस आ रही थी उसमें बहुत सारे लोग बैठे थे उन्हें देख कर छोटा बाग सोचने लगा कि उसकी बस के लोग क्यूं भाग गए थैंक यू चिल्रन